तो आदाब, सत श्री अकाल। आप सबका मेरे इस चैनल पर, मेरे इस वीडियो पर पुनश्च स्वागत है। बहुत दिनों के बाद मैं यह वीडियो अपलोड कर रहा हूँ। वैसे अपलोड करने के लिए बहुत सारे विषय है। पिछला वीडियो आपने मेरा देखा होगा कि ये 2022 साल कैसे जाएगा और कुछ भविष्यवाणियाँ मैंने की थी, वो वीडियो भी आप देख लीजिए और उसका एक एक्सटेंडेड वर्जन भी मैं डालने वाला हूँ, उसकी भी आप राह देखते रहिए, क्योंकि कुछ अपरिहार्य कारणों से आ, वो वीडियो मैं डाल नहीं पाया, लेकिन आ, सोचता रहा कि वो वीडियो डालूँ या ना डालूँ, डालूँ ना, अभी मैंने डिसाइड कर लिया कि वो वीडियो मैं अपलोड कर दूँगा। सो आते हैं इस वीडियो पर। आ, इस वीडियो का विषय पर्सनालिटी डेवलपमेंट से रिलेटेड है। पर्सनालिटी डेवलपमेंट, व्यक्तित्व विकास। हिंदी इंग्लिश दोनों मिक्स में बात करता हूँ, ऐसा नहीं कि शुद्ध हिंदी का मैं आग्रही नहीं हूँ और शुद्ध इंग्लिश का भी मैं आग्रही नहीं हूँ, दोनों मिक्सचर भाषाओं का मैं इस्तेमाल करता हूँ। तो व्यक्तित्व विकास में सबसे महत्वपूर्ण चीज़ होती है आत्मशक्ति, इच्छा शक्ति, और जिसे विल पावर ऐसा भी कहा जा सकता है। तो इस विल पावर का विकास कैसे कर सकते हैं, इसके बारे में हम इस वीडियो में डीप डीप में चर्चा करेंगे। तो विल पावर क्या है आप सबको थोड़ा बहुत तो मालूम होगा कि कोई भी चीज़ और कोई भी ध्येय अगर किसी को हासिल करना है तो वह हासिल करने में अनंत अड़चनों का सामना उस व्यक्ति को करना पड़ता है। अनंत संकट उसके जीवन में आते हैं और उसके मार्ग में अनेक रोड़े लोग डालते हैं या परिस्थिति डाल देती है। और ऐसे भी हालत में अगर वह आदमी हारा नहीं, उसने अपना काम छोड़ा नहीं, तो उसको आगे जाने के लिए एक फोर्स उसके अंदर काम करते रहता है, उसे कहते हैं विल पावर, उसे कहते हैं इच्छा शक्ति, ओके, उसे कहते हैं आत्मशक्ति। तो इस आत्मशक्ति का विकास करना चाहिए, क्योंकि यह जो आत्मशक्ति है, यह जो इच्छा शक्ति विल पावर है, ये वह हर किसी व्यक्ति में कम अधिक प्रमाण में होती है। किसी में ज़्यादा होती है, किसी में कम होती है। लेकिन अगर आप में अगर वह कम भी हो तो कुछ उसके अभ्यास है, कुछ उसके मेथड्स है, उसका अगर आप अंगीकार करेंगे तो माशाअल्लाह उसमें आप बढ़ोतरी भी कर पाएंगे। तो इस वीडियो में बने रहिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए, कमेंट में रिलेवेंट क्वेश्चन पूछे, जो क्वेश्चन रिलेवेंट हो गए उसका जवाब देने में आ, मैं समय निकालूंगा। तो विल पावर का विकास अगर आपको करना है तो सबसे पहले सबसे पहले मैं आस्तिकता की बात करूंगा, क्योंकि आपको ईश्वर पर विश्वास होना चाहिए।
ईश्वर है या नहीं, यह बहुत गहन विषय है और इसके ऊपर हज़ारों सालों से चर्चाएं छिड़ रही है। इसमें हम जाएंगे नहीं। ईश्वर हो या ना हो, जैसे भी हो, जिस भी स्थिति में हो, उसको, उसके ऊपर आपको विश्वास रखना चाहिए, रखना ही चाहिए। ये पहला इसका मूल मंत्र है। अगर आप ईश्वर पर विश्वास रखेंगे, ओके, तो ईश्वर तो ऐसा बाहर कुछ है ही नहीं जिसे हम कह सकते हैं, वो आपके अंदर ही छुपा है, क्योंकि आपके अंदर जो कल्पना है ईश्वर की, ओके, जिस पेशी समूह में आपके दिमाग के जिस पेशी समूह में वो ईश्वर की कल्पना है और वो सर्किट फंक्शन कर रहा है, ओके, अगर आप विश्वास करेंगे तो वह जो मंडल है, वह जो सर्किट है, उसको बल मिलते जाएगा, उसको वोल्टेज सप्लाई होते जाएगा, उसको करंट सप्लाई होगा। और आपको मालूम है कि बायो, अ, एनर्जी, बायो एनर्जेटिक एक फील्ड है, बायो इलेक्ट्रिसिटी एक फील्ड है। मेडिकल साइंस में दो तीन चैप्टर होते हैं उसके, लेकिन उसमें भी बहुत सारी शोध की गुंजाइश है कि हमारा शरीर एक, अ, विद्युत यंत्र है, ओके, और यह विद्युत, अ, सबसे ज़्यादा हमारे दिमाग में यूटिलाइज होता है। तो अगर दिमाग में आपके बहुत सारे नेगेटिव थॉट्स हो गए या पॉजिटिव थॉट्स, लेकिन उनकी अगर बहुत ज़्यादा गर्दी होगी, उनकी क्राउड होगी, ओके, तो आपको सक्सेस नहीं मिलता जीवन में, ऐसा होता है। तो भले आपके दिमाग में कम थॉट्स हो, लेकिन अगर वो पक्के हो तो एक अप्रोप्रिएट वोल्टेज काम करने लगता है और इसका आपको फ़ायदा होता है आपकी विल पावर बढ़ाने में और आपका टारगेट अचीव करने में। तो ये सबसे मुद-, महत्वपूर्ण मुद्दा, ईश्वर के ऊपर आपको अटूट विश्वास होना चाहिए, ओके। कुछ लोग नास्तिक होते हैं, ईश्वर या कंसेप्ट वो मानते ही नहीं, ओके, तो वो क्या कर सकते हैं? तो उनके लिए मैं इलाज ऐसा बताता हूँ कि अगर वो नास्तिक है, ओके, नास्तिक, तो उनका नास्तिकता पर विश्वास होना चाहिए। विश्वासो फलदायकः, विश्वास से फल मिलता है, ओके। ईश्वर का दूसरा नाम विश्वासी है, ऐसा किसी महान तत्वचिंतक ने कहा है। ईश्वर का दूसरा नाम विश्वास है, मतलब विश्वास महत्वपूर्ण है। तो चलो नास्तिकता पर ही आपको, अ, विश्वास सही। नास्तिकता जो लोग आपको सिखा रहे हैं, जो विचारवंत, जो समाजशास्त्री, जो फिलोसॉफर, जिनके कारण आप, अ, नास्तिक बने, तो उन फिलोसॉफर्स, उन तत्वचिंतक, उन समाजशास्त्रियों पर आपका विश्वास होना चाहिए। उनके जो प्रिंसिपल्स उन्होंने बताई है मानव विकास के लिए, उन पर आपका विश्वास होना चाहिए। लेकिन विश्वास होना ज़रूरी है।
विश्वासो फलदायकः, इसका मैं पुनरुच्चार करता हूँ। तो ईश्वर है ऐसी कोई अदृश्य शक्ति, इसके ऊपर आपका अटूट विश्वास होना चाहिए, इससे आपकी विल पावर में इजाफा होगा। ओके, हम देखते थे पुराने ज़माने में युद्ध होते थे, हम्म, और जो सरदार होता था, हम्म, युद्ध का जो सरदार होता था जिसके पीछे सैनिक होते थे, वो एक नारा देता था, एक धार्मिक नारा देता था। हिंदू या मुसलमान, कोई क्रिश्चियन भी क्यों ना हो, कोई एक नारा देता था। उस नारे के वजह से ही, ईश्वर है नहीं अलग मैटर, लेकिन उस नारे के वजह से जो पीछे जो सैनिक खड़े होते थे उनमें एक आत्मशक्ति, जिसे वोल्टेज, you know, वो वोल्टेज सप्लाई होता था, एक आत्मशक्ति क्रिएट होती थी। तो ठीक है, ये कल्पना ही सही, लेकिन ये कल्पना आपको फ़ायदा पहुंचा रही है। अगर वो आपको फ़ायदा पहुंचा रही है तो उस कल्पना का भी इस्तेमाल अपने आपके विकास के लिए कर लेना चाहिए। तो विल पावर का सबसे पहला जो सूत्र है, इसके ऊपर हमने बात की है, अदृश्य शक्ति पर, ईश्वर, देव, देवी देवता, जो कुछ भी हो, अटूट विश्वास होना चाहिए। ओके, दूसरी बात है, अगर आपको विल पावर बढ़ानी है तो आपको अपने आप पर विश्वास होना चाहिए, अपने आप पर विश्वास होना चाहिए। और अपने आप पर विश्वास होना एक, एक कठिन बात है, क्योंकि हम सभी को मालूम है हम कितने बेईमान होते हैं, हम अपने आप से भी बेईमान होते हैं। हम एक चीज़ डिसाइड करते हैं कि हम यह नहीं करेंगे, आज से हम ये गलत चीज़ जो हो रही है वो छोड़ देंगे, ये गलत आदत छोड़ देंगे, आज से पढ़ाई करेंगे, हम डिसाइड करते हैं, लेकिन होता ही नहीं, होता ही नहीं। तो इसका मतलब है हम अपने आप से प्रामाणिक नहीं, अपने आप पर ही विश्वास नहीं है। तो अपने आप पर भी विश्वास होना चाहिए। आप जैसे भी हो, काले हो, गोरे हो, नाटे हो, ठेंगे हो, विद्रूप हो, ना ज़्यादा होशियार हो, ना ज़्यादा मूर्ख हो, कैसे भी हो, आपका आपके ऊपर अटूट विश्वास होना चाहिए कि यस, यह जो कार्य है जो मुझे दिया गया है, यह जो टारगेट है जो मेरे कंपनी ने, मेरे बॉस ने, मेरे संस्था ने, मेरे स्कूल ने, मेरे कॉलेज ने, मेरे वरिष्ठों ने मुझे जो दिया है, वह मैं हासिल करूँगा, अवश्य हासिल करूँगा with in that time span. ऐसा एक आत्मविश्वास आपके अंदर होना चाहिए, ऐसा विचार आपने करना चाहिए। As you think it so will you become. Tathagata भगवान गौतम बुद्ध, उन्होंने भी कहा था कि मनुष्य क्या है, तो मनुष्य उसके थॉट्स का नतीजा है।
मनुष्य उसके थॉट्स का ही नतीजा है। तो ये थॉट्स सबसे महत्वपूर्ण फोर्स है हमारे जगत में। तो इस थॉट्स का इस्तेमाल अपने करना चाहिए। अपने ऊपर, अपने आप को परम विश्वास होना चाहिए, तो लोग आपके ऊपर विश्वास करेंगे। अगर आपका अपने ऊपर ही विश्वास नहीं है तो वह कॉन्फिडेंस का अभाव जो समाज में उनको भी वो क्लिक होता है, उन्हें वो सेंस होता है, ये तो साला डरपोक आदमी है, इससे ये नहीं होगा। तो उनमें भी वह परिणाम दिखता है। तो अगर आपका आपके ऊपर विश्वास है तो आपको लीडर मान सकते हैं लोग, और लीडर होने की यही पहचान है। सॉरी, ये कैमरा थोड़ा हिल रहा है। अच्छा लीडर होने की यही पहचान है कि लीडर को देखकर लोगों को लगना चाहिए साला ये क्या आदमी है, क्या ज़बरदस्त, क्या आत्मविश्वास है इस आदमी का, चलो इसके हाथ में हमारे गांव देते हैं, चलो इसको हमारे शहर का मेयर बनाते हैं, चलो इसको हम हमारे हमारा एमएलए बनाते हैं, ओके, चलो इसको हम हमारे देश की बागडोर संभालने का मौका देते हैं, चलो इसको प्रधानमंत्री बनाते हैं। ऐसा आपको देखकर लगना चाहिए ना भाई। तो यह सब आपके आत्मविश्वास का फल होता है। तो अगर आपका अंदर उस लेवल का आत्मविश्वास हो तो उसी लेवल का यश आपको आपके जीवन में मिलना शुरू हो शुरू होता है। तो मैं आपको कहने वाला, तो इन दो चीज़ों से विल पावर बढ़ती है। और विल पावर हमारे स्मृति से भी निगडित है। हमारी स्मृति होनी चाहिए। जो संकल्प हमने किया है उसका हमको उसकी याद आनी चाहिए। लोग संकल्प करके भूल जाते हैं और इसी कारण जो इनपुट हमारे दिमाग को मिलना चाहिए था उस समय वह मिल नहीं पाता, क्योंकि हम भूल गए होते। तो उसका वारंवार पुनरावृत्ति होनी आवश्यक है आपके दिमाग के अंदर, आपके मनस के अंदर। अगर उसकी पुनरावृत्ति होगी, नहीं नहीं मुझे ये नहीं करना है, अरे अरे मुझे अच्छे चाय मैंने छोड़ दी है, मैं चाय नहीं पीना चाहता हूँ, नहीं नहीं मैंने डिसाइड करा कि मैं टाइम पास नहीं करूँगा, मैं पढ़ाई पर ही ध्यान दूंगा, ओके। तो ये हमको उस समय याद आना चाहिए जिस समय हम वह नियम तोड़ रहे होते हैं। तो उसका स्मरण, ओके, आपका जो उद्देश्य है उसका उस समय अगर आपको स्मरण हो तो फिर जो कृति, गलत कृति आप करने वाले थे, गलत दिशा में जाने वाले थे, उससे आप परावृत्त हो सकते हैं। अगर उसका स्मरण ही ना हो तो वह अपने आप नहीं होगा। उसका आपको कुछ दिनों के लिए, कुछ महीनों के लिए, कुछ सालों के लिए उसकी आपको पुनरावृत्ति करनी पड़ेगी। यह पुनरावृत्ति मैकेनिकल नहीं होनी चाहिए। जैसा कि कोई मंत्र जाप करता है, माला घुमाता है, वो फालतू चीज, उसका कुछ फ़ायदा नहीं होगा। एटलीस्ट ये जो विधा है जो मैं कह रहा हूँ, व्यक्तित्व विकास, उसमें उस माला घुमाने का कुछ इस्तेमाल नहीं है, उससे नुकसान ही नुकसान है। उसके ऊपर भी हम वीडियो बनाएंगे कैसे नुकसान है, क्योंकि बहुत सारे लोग, लाखों करोड़ों लोग उसमें अटके हुए हैं, बहुत सारे लाखों करोड़ों लोग उसमें अटके हुए हैं कि उससे कुछ होता है, उससे क्या होता है, क्या हो सकता है, इसके ऊपर भी हम विस्तृत चर्चा करेंगे। और उससे क्या नहीं हो सकता है और उससे क्या अपेक्षा नहीं करनी चाहिए, इसके ऊपर भी हम वीडियो बनाएंगे। तो वो वीडियो भी एक ज़बरदस्त वीडियो रहेगा, आप उस वीडियो के भी राह देखते रहिए। तो मैं कह रहा था कि अपना अपने ऊपर परम विश्वास होना चाहिए। और तीसरी बात जो मैंने कही, स्मरण, आपको स्मरण होना चाहिए कि आपको वह चीज़ें नहीं करनी है, ये चीज़ नहीं करनी है, ये चीज़ करनी है, वो चीज़ करनी है। उसका वारंवार आपको अगर स्मरण हो उस समय, तो आप उस तरह से एक्शन ले सकते हैं। ये मैं आपको कहने वाला था। तो पहला नियम होगा ईश्वर या अदृश्य शक्ति पर विश्वास। दूसरा नियम होगा आत्मविश्वास, अपने आप पर पूरा विश्वास। तीसरा स्मरण, तीसरा स्मरण। और चौथा मैं जो सबसे महत्वपूर्ण इस वीडियो के अंत में बताने वाला हूँ, समय की पाबंदी। अब जो भी टारगेट है, आपका जो भी उद्देश्य है, तो वह टाइम बाउंड होना चाहिए, क्योंकि आपको जो हासिल करना है एक विशिष्ट समय अवधि में हासिल करना है, ये आपको ध्यान में होना चाहिए। तो चलो एक मैं आपको एक्सरसाइज बताता हूँ कि आपको एक विल पॉवर की मैं एक एक्सरसाइज ऐसे बताता हूँ कि चलो ठान लेके दस मिनट में, दस मिनट में मैं एक किलोमीटर का अंतर पार करूँगा, बिना बिना किसी स्कूटर के या किसी भी व्हीकल के, मैं एक किलोमीटर अंतर पार करूँगा। ऐसा आप ठान लीजिए, टाइमर लगाइए और कैसे भी वह अंतर पार करिए। आप दौड़े या चले, कुछ भी करें, वो एक किलोमीटर अंतर आपने पार करना है दस मिनट के अंदर। ये विल पॉवर है। तो आ, मैं आपको बताना चाहता हूँ, ये जब आप करने करेंगे, आप दौड़ेंगे, भागेंगे, तो ऐसा हो सकता है कि आपका मन बोलेगा अरे क्या कर रहा हूँ मैं, क्या कर रहा हूँ, ऐसा कर, इससे क्या होगा। तो ये जो होता है ना, ये मन में जो पीछे खींचने वाला भी एक फोर्स होता है, तो अगर ये पीछे खींचने खींचने वाला फोर्स आपके अंदर मौजूद है तो आप उससे गुस्सा ना हुई, वो आवश्यक है, क्योंकि उसी को तो आप, आपको हराना है। तो वह जो पीछे खींचने वाला आपको फोर्स है उसको आपने समझाना है कि नहीं, मुझे ये हासिल करना है, मुझे ये हासिल करना है, ये मेरा टारगेट है, और वो टारगेट आप अचीव करेंगे। यह है विल पावर का सबसे बढ़िया व्यायाम। एक छोटा सा टारगेट लेना, उसको टाइम बाउंड करना कि इस टाइम में मुझे वो हासिल करना है, और वो जो टारगेट हो इतना भी बड़ा ना हो कि वो हासिल नहीं हो सकता, और इतना भी छोटा ना हो कि वो कोई भी कर सकता है। ओके, जैसे टारगेट लेके मैं एक मिनट में हम्म, एक सौ लेके तीस तक गिनती करूँगा, one two three four five six, ये तो कोई भी कर सकता है। या फिर मैं एक मिनट में मतलब साठ सेकंड में एक सौ लेके छः सौ की गिनती करूँगा, तो ये अशक्य चीज़ है। मैं एक मिनट में एक से लेकर सौ की गिनती करूँगा, ये एक फिजिबल टारगेट है। तो ऐसे कुछ लॉजिकल फिजिबल, जिसको कुछ लॉजिक हो, ऐसे टारगेट रखिए और उसको एक टाइम पीरियड दीजिए और उस टाइम पीरियड में वो हासिल करिए। ऐसे छोटे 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 टारगेट आप करते रहेंगे तो आपकी वो विल पावर स्ट्रांग होती जाएगी और आपके अंदर एक सॉफ्टवेयर डेवलप होगा अंदर, और वो जो सॉफ्टवेयर वो जो है वो स्थायी होगा। जो शनै शनै जो डेवलप होता है अंदर वह स्थायी होता है, वो जल्दी मिटता नहीं है, लेकिन उसे भी स्मरण का डोज बीच बीच में पिलाना ही पड़ता है। ओके, रिवीजन उसकी भी लेनी पड़ती है। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे अवश्य बताइए, कमेंट करिए। रिलेवेंट क्वेश्चन हो गए तो उसका मैं ज़रूर आंसर दूंगा। ये चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए और इसको आगे बढ़ाइए और आपके दोस्तों तक अवश्य ये वीडियो पहुंचाए कि, कि ये सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है आज के जीवन में। तो आपके फ़ायदे के साथ उनका भी थोड़ा फ़ायदा करिए। तो इसी के साथ मैं इस वीडियो को यहाँ विराम देता हूँ। अगले वीडियो में फिर से मिलेंगे किसी तगड़े टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।